रियालिटी पिच्चर बूक सिर्फ पांच मिनिट बचे हैं क्या वो इसे रोक पाएंगे नोबिता के पैस बॉल है वो गोल की तरफ जा रहा है वो पूरी स्पीच से बढ़ रहा है ये गोल अरे नहीं हाँ अरे नहीं मौम को तो ये बहुत पसंद था अब मैं क्या करूँ ये गुड़ को ये इन क्यो ये जो प्टाद कर्षा्त अब मैं इसका क्या करूं इसे वहाँ चुपा देता हूं हाँ यह ठीक है अब इसे कोई नहीं ढून पाएगा तुम यहां क्या करें हो हाँ नहीं कुछ भी तो नहीं मॉम अच्छा नोबिता कभी-कभी खेलने से पहले अपना होमवक भी कर लिया करो समझ गया हाँ ठीक है नोबिता तुम्हें अपनी बॉल अंदर रखनी चाहिए हाँ आज तो बाल-बाल बच गया तुम क्या पढ़ रहे हो क्या यह यह है रियालिटी पिक्चर बुक रियालिटी पिक्चर बुक क्या मैं देखूं हाँ अरे यह तो मीचान है डोरेमान तुमने सही कहा हाँ तो यह बुक मीचान के बारे में है अरे इस बुक में तो दो ही पेज है क्योंकि इस बुक में पिक्चर्स मूब करती है नोबिता क्या सच में अरे वाउ पिक्चर चेंज हो गई ये पिक्चर बुक तो बहुत मज़ेदार है अरे क्या बात है अरे ये तो वही है ये हमेशा मीचान को परिशान करता है आज मैं इसे नहीं छोड़ने वाला ये क्या डोरे मौन तो बिना वज़े ही घबरा रहा है ये तो बस एक पिक्चर बुक है असलियत में थोड़े ही हो रहा है ये क्या वो तो पहुँच गया उसे छोड़ना मत डोरे मौन मैंने उसे भगा दिया नो पिता लेकिन तुम पिक्चर बुक में कैसे दिखाई दे रहे थे वो इसलिए क्यूंकि ये पिक्चर बुक बिल्कुल वही दिखाती है जो सच में हो रहा होता है समझे क्या सच में तो जो कुछ हमने पिक्चर बुक में देखा वो मीचन के साथ हो रहा था हाँ कैसे देखो ये तुम्हारे जैसे आलसी के लिए बिल्कुल साही बुक है नोबिता मॉम को इतनी मेहनत से सारा दिन काम करते हुए देखना तुम्हारे लिए एक अच्छा लेसन होगा मैंने ठीक कहाना नोबिता हाँ ठीक है डो रेमॉल अब जल्दी से ये बताओ कि इसे यू करना है हाँ अब कुछ नहीं करना हाँ ये बहुत आसान है ना अब मेरी बात ध्यान से सुनो ये पिच्चर बोक मॉम के बारे में है नोबिता मुझे दिखाओ हाँ तुमने सही कहा अब ज़रा मुझे भी देखने दो हाँ वो पुरानी मैगजीन दिक अच्छी कर रही है त देखो मॉम कितनी मेहनुद करती है वो तुमसे बिलकुल अलग है नोबिता क्या वो कहां जा रही है अबाह नहीं क्या हुआ अरे नहीं वो तो स्टोरेज शेड में जा रही है अब मेरा क्या होगा क्यों स्टोरेज शेड में क्या है कुछ भी नहीं तुमने फिर से कुछ छुपाया है क्यों है ना तुम्हें फिर से टेस्ट में जीरो मिला है ऐसा तो कुछ नहीं है डोरेमान पिच्चर चींज हो गई अरे नहीं अब क्या होगा वास का पता चल गया क्या वास? अब मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ मैं क्या करूँ नोबिता कभी कोई काम धंग से नहीं करता नोबिता मॉम वो भाग गया मैं देखती हूं कि वो कब तक मुझसे भागता है अब की बार मैं उसे छोड़ने वाली नहीं हूं डोरे मॉन समझ गए अब मुझे उमीद नहीं है कि नोबिता कभी सुतरीगा अरे रियालिटी पिच्चर बुक कहा है वो उसे ले गया वो हमेशा यही करता है अच्छा हुआ मैं ये बुक अपने साथ ले आया अब मैं कौन सी उस करूं हां ये बुक ठीक रहेगी तुम्हारा घर गंदा हो गया है पी को आज मैं से साथ कर देती हूँ वो रही शिजुका हां हां फ्रेंड्स पिक्चर बुक को यूज़ करता हूँ अब मैं आराम से कहीं भी बैट कर इसे देख सकता हूँ अब इसके बाद मैं कौन सी बुक यूज़ करूं हां हां अरे वाई एक हेलिकॉप्टर ये बुक ठीक रहेगी कुछ मज़ा आया नोबिता मेरा हेलिकॉप्टर कैसा लगा हे नोबिता जरूर तुम भी से ट्राइ करना चाहोगे लेकिन हम करने नहीं देंगे सुनो मुझे इसे ट्राइ नहीं करना वो चला गया जाने दो बहुत हो गया जियान अब मेरा हेलिकॉप्टर वापस दे दो अभी नहीं सुनियो मुझे अभी थोड़ी देर और चलाना है लेकिन तुम इसे काफी देर से उड़ा रहे हो जियान घबराओ मत इसे कुछ नहीं होगा अरे क्या बात है जियान ये कंट्रोल नहीं हो रहा क्या अरे नहीं प्लीज कुछ करो जियान रिमोट काम नहीं कर रहा सुनियो अरे वो तो चला गया ये कहने से काम नहीं चलेगा जियान जाओ उसे ढूंड कर लाओ जानते हो मेरे डैड इसे कल ही खरीद कर लाए थे ये बहुत महंगा है अगर नहीं मिला तो तुम्हें इसके पैसे देने पड़ेंगे ये मेरी गलती नहीं है ये इस रिमोट की गलती है सुनियो तुम्हें एक बेकार पाइलेट हो जियान गलती तुम्हारी है क्या कहा तुमने क्या तुम भूल गई तुम किससे बात कर रहे हो सुनियो मैं सच कह रहा हूँ गलती तुम्हारी है क्योंकि तुम्हें एक बेकार पाइलेट हो जियान चुप हो जाओ ये सब इस रिमोट की वज़े से हुआ है ये खराब है पकड़ अपना रिमोट रुख जाओ तुम ऐसे नहीं जा सकते प्लीज रुख जाओ जियान उसे ढूड़ने में मुझे तुम्हारी मदद चाहिए जियान अगर वो नहीं मिला तो मॉम मुझे पर बहुत गुसा करेंगी अब मैं आराम से बैट कर पिक्चर बुक देख सकता हूँ पता नहीं शिजुका क्या कर रही होगी डोरेमॉन का ये गैजट तो कमाल का है हाँ वो क्या कर रही है शिजुका को इंसेक्ट पकरना तो पसद नहीं है फिर क्या बात हो सकती है समझ गया उसकी क्यानरी कहीं उड़ गई है पिको तुम कहां चले गई हो पिको वापस आजाओ पिको शिजुका देखो वो वहां पीड़ पर है उपर देखो शायद अब मुझे ही जाकर उसकी मदद करनी पड़ेगी मेरा हेलिकॉप्टर पता नहीं कहां चला गया अरे नोबिता हो सकता है नोबिता को कुछ पता हो पीछा करता हूँ पिको अभी तक तो मेरी पीको यहां से बहुत दूर चली गई होगी हां पीको सुनो पीको तुम बहुत अच्छी हो आप जल्दी से नीचे आजाओ सुनो शिजुका हां नोबिता मेरी पीको वहां समझ गया मुझे अपना नेट दे दो हां मैंने पके ली हां अरे वाँ नोबिता हां अरे सुनियों का हेलिकोप्टर थैंक्यू नोबिता तुम कितने अच्छे हो कोई बात नहीं हे नोबिता सुनो नोबिता क्या तुमने कहीं पर मेरा हेलिकोप्टर मैंने देखा है क्या कहा सच में वो कहा है हां ये रहा सुनियो हां अरे ये तो मेरा हेलिकोप्टर है ये उपर पेड में अटका हुआ था सुनियो थैंक यू नोबिता ये हेलिकॉप्टर बहुत महंगा है मुझे माफ कर दो नोबिता मैं प्रॉमिस करता हूँ तुम्हें कभी परिशान नहीं करूँगा कोई बात नहीं सुनियो मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगा बारिश शुरू हो गई अब मैं छलती हो नोबिता मैं भी बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइब मिलते हैं अब मुझे भी अपनी घ़र जाना चाहिए शायद मॉम अब तक मुझसे नाराज होँगी अरे तुम सही टाइम पर आये हो अब जल्दी से मेरी मदद करो नोबिता हां मॉम कहा पर है वो अब थोड़ी देर पहले शॉपिंग करने गई है लेकिन पता नहीं नोबिता मॉम अम्रेला लेकर गई है या नहीं हां हां उनके पास अम्रेला नहीं है नोबिता तो बहुत अच्छा है ओ नहीं काश ये बारश जल्दी से रुख जाए मॉम हां अच्छा हुआ तुम आ गए ये लीजिए मॉम थैंक यू बेटा ये लो पकड़ो आज आपने जो कपड़े धोई थे मैंने और डोरे मॉन ने वो सारे अंदर रख दिये हैं मॉम तुम दुनों मेरा कितना ध्यान कोड़ा था मैंने उसे सौकर बॉल से हिट कर दिया था आप बहुत नाराज होंगी इसलिए मैंने उसे चुपा दिया था कोई बात नहीं बेटा मैं खुश हूँ क्योंकि तुमने मुझे सब सच सच बताया है जो तूट गया उसका तो कुछ हो नहीं सकता और तुमने मुझ कि भी मांगली है तो अपने नाराज नहीं हूँ अब तो तुम खुश होना नोबिता बेटा हमें घर चलना चाहिए मुझे डिनर भी बनाना है तुम्हारे पापा घर पहुंचने ही वाले होंगे कि मॉम को अच्छा लगा कि नोबिता उनकी मदद करने चला गया मुझे भी बहुत खुशी हो रही है पेट होट लाइन अच्छा क्या ये बात है ये तो ठीक नहीं है क्या बात है डोरेमान सुनो नोबिता भी चान का एक फ्रेंड है काको चैन हाँ हाँ देखा ये कितनी बुरी बात है नोबिता मैं तो कुछ भी नहीं संजा चलो हमें मिस्टर यामारा से बात करनी होगी ओ आइम सॉरी ऐसा लगता है तुम पैट्स की फिलिंग को बहुत अच्छी तरह से समझते हो मुझे बहुत खुशी होई बताओ मीचान अब तो तुम खुश हो ना तुम्हें लगता है यहां ओर भी पैट्स है जिने कुछ प्रॉब्लम है इसने सही कहा डोरे मुझे यकीन है यहां और भी पैट्स होँगे जो कुछ कहना चाते होँगे कुछ समझे हाँ तुमने ठीक कहा लेकिन मैं हर पैट को तो हाड़ी पर सेट करेंगे और अपने फ्रेंज के जरीए मीचान सब को इसके बारे में बता देगी और हम अपने रूम में ही बैट कर सब सुनेंगे यह तो बहुत फास्ट है हलो मैं पेट हॉट लाइन से बोल रहा हूँ हलो मेरा नाम कैट्रिन है और मैं अपना रास्ता नहीं ढून पा रही हूँ तुम खो गई हो अपने ओनर का नाम और अड्रेस बताओ मिसिस सुकीटा हाउस नमबर फॉर समझ गया तुम वही रुको हम अभी आते हैं जल्दी करो नोबिता कैट्रीन तुम कहा हो वो तो यहां नहीं है मैंने उसे यहीं रुकने को कहा था अरे ये क्या कैट्रीन टिक ऐलिगेटर है कीजी कैट्री ग्लव ओ कैट्रीन मेरी प्यारी कैट्रीन तुम कहां चली गई थी कैट्री नाम की वज़े से मुझे लगा कि वो एक एट है मुझे खुशी है वो पहुच गई नो पिता, डोलर फोन, कैसे हो तुम एनिमल्स से बात करने में तो बहुत मज़ा आता होगा न एक बार मैं भी ट्राइ करना चाहती हूँ हाँ, जरूर करो हेलो, मैं पैट हाट लाइन से बोल रही हूँ मैं सुन्यो के घर से बैरन बोल रहा हूँ हाँ, बोलो बैरन, क्या कहना चाहते हो सुन्यो ने तुम्हें बताया होगा कि वो खाने में मुझे सिर्फ मीट देता है क्यों है ना देखो ये बेरन का खाना है, टॉप क्वालिटी मीट, ये बहुत सस्ता है ये सब छूट है, वो हमेशा मुझे सस्ता डॉग फूड और खर का बचा हुआ खाना खिलाता है कभी-कभी फिश्या मीट मिले तो अच्छा लगेगा इसने ये कहा हाँ, ये कभी-कभी खाने में फिश्या मीट भी खाना चाहता है, सुनियो मेरा बेरन ऐसा कभी नहीं कह सकता नोबिता, जरूर तुमें कोई गलत फैमी हुई है लेकिन इसने तो कहा है कि तुमें से सस्ता डॉग फूड और घर का बचा हुआ खाना खिलाते हो हाँ, तुमने सच में ऐसा कहा चिंता मत करो बेरन, आज मैं तुमें अच्छी क्वालिटी का मीट खीलाऊंगा मॉम, बेरन के खाने का टाइम हो गया है देखा ये कितना खुश है हेलो, ये पेट हाट लाइन है, बोलिए क्या, तुम्हें घर से निकाल लिया? बहुत बुरा हुआ, लेकिन पीपो मेरे पास तो पहले से ही एक कैन्री है अरे हाँ, मुझे अभी याद आया, मेरे अगले वाले घर में टनाको को एक कैन्री चाहिए तो मुसके पास चली जाओ पीपो ओ, थैंक यू थैंक यू, मैं इसका ध्यान रखूँगी हाँ हलो, मैं पेट होट लाइन से बोल रहा हूँ जियान तुमसे हैंडस्टैन करवाता है क्या मुकू वो हैंडस्टैन प्रैक्टिस से परिशान हो चुका है जियान मुकू के फेलिंग्स को समझने की कोशिश करो जियान लेकिन उससे तो यह बहुत पसंद है लेकिन तुम उससे हैंडस्टैन करवाते ही क्यों हो मैंने टीवी पर एक डॉग को ऐसा करते देखा था मेरा मुकू भी एक स्मार्ट डॉग है वो भी शेक, बैग, एंड टर्न अराउंड कर सकता है और इसलिए वो हैंडस्टैन भी आराम से कर सकता है लगता है मुकू से तुम्हारी बात करवानी ही पड़ेगी हे मुकू सुनो मैं बोल रहा हूँ तुम कुछ कहना चाहते हो तो कहो बात यह है की हाँ हाँ जल्दी बोलो क्या तुम नहीं कर सकते मुकू मैं जानता हूँ तुम कर सकते हो एक बार ट्राय तो करो मैं यह सब नहीं करना चाहता तुम ट्राय भी नहीं करना चाहते तुम्हें पता नहीं मैं कितनी मेहनत से सिखा रहा हूँ हाँ तुम बेकार हो मुकू, अब तुम्हें वापस आने की कोई ज़रूरत नहीं है मैंने टीवी पर देखा है, अब बहुत तेज वारिश होगी मॉम, अभी मैंने एक डॉग की आवास सुनी अरे मुकू, प्लीज थोड़ा धीरे चलो डॉरे मॉन एक बुरी नियूज, मुकू अभी तक वापस नहीं आया हाँ, मुकू घर नहीं आया, अब क्या करें? हाँ, पता नहीं वो इस बारिश में कहा होगा, मुझे चंता हो रही है जल्दी चलो, हमें उसे धूना होगा मुकू, तुम कहा हो, मुकू, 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 मुकू मुकू, अरे, बचाओ मुझे, प्लीज, कोई बचाओ मैं डूप जाओंगा, अरे, कोई बचाओ मुझे, प्लीज, ये मैं कहां फस गया हूँ मुकू, अब मैं क्या करूँ अरे, मुकू मुकू, अरे, मुकू क्या हूँ क्या हूँ देखो, वो रहा मुकू मुकू मुकू, प्लीज, मुझे माप कर दो, मैं बहुत बुरा हूँ, मैंने तुम्हें घर से निकाल दिया, अब मैं तुम्हें कभी परिशान नहीं करूँगा, तुम बहुत अच्छे हो, मुकू मुझे खुशी हुई, हाँ, मुझे भी नोबिता, पैट्स भी तो फैमिली के मेंबर ही होते है, जोगरा हो गया तो क्या हुआ, तुम भी तो एक पैट हो, डो, रेमान देखो, मुझे पैट मत कहना, मैं पैट नहीं हूँ, मैं 22 सेंचरी से यहाँ तुमारे पतक करने आया हूँ, समझे नोबिता